हलो बच्चो गुड न्यूज आप सबी स्टूडेंट के लिए ध्यान से सुनो फाइनली आपके डेली उनिवस्टी एड्मिशन की फेस 3 की ओफिशियल डेट अनॉंस्ट हो चुकी है और फेस 3 में क्या करना है वो मैं भी आपको बताता हूँ सबसे पहले बता दू कि अभी आ कॉलिजज की आपको प्रायॉरिटी से अभी पढ़ेगी कि कौन से कॉर्स में लेना है कौन से कॉलिजेस को आपको टॉप में रखना है कौन सा नीचे रखना है यह सारी चीज़े आपको ध्यान पूरुबप फिल करना है और यह जब आपका बंद होगा उसके बाद जो October 2022 को अगले महीने finally आपकी पहली लिस्ट आ जाएगी जिसमें आपको अलोट किये जाएंगे वो colleges जिसमें आपके नाम आये होंगे आपके प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग जो भी आपने अपने phase 2 में फिल करे थे उसके बाद अगर आपके उस लिस्ट में नाम आती है किसी particular college म तो उस college में जाके आप apply कर सकते हो basically college में नहीं जाना है आपको उसी due के portal को login करना है जहां पर आपने registration करना है account open करना है वहाँ पे आपको उस college में apply करना है बस ठीक है वहाँ पे जब आप college में apply करोगे आप वाकिम eligible रहोगे आपकी सारी detail college के पास जाएगी and उसके बाद college में admission पका हो जाएगा लेकिन इससे ज्यादा important सबसे ज्यादा important आपके लिए जो phase है वो है phase 2 जहां पे आपको अच्छे से colleges की courses की preference फिल करनी है and उसके लिए मैं आपके लिए हमेशा बैठा हूँ मैं तुम्हें live आके daily 12 बजे दोपहर को आज भी दोपहर को 12 बजे तुम् मैं सब्सक्राइब करने वाला हूँ कि तुम्हारा कहा admission हो सकता है क्या तुम्हारा डियू में admission होगा या नहीं या other colleges की तुम्हारी admission मिलेगी या नहीं सारी तुम्हारी marks में live 12 बजे दोपहर को हर रोज आके check करूँगा तो तुम प्लीज दोपहर को 12 बजे ready रहना जो भी बच्चे हो सकते जितने maximum बच्चों के मैं number उठा के बता सकूं उनसे कि तुम्हें कौन सा college मिलेगा नहीं मिलेगा admission होगा नहीं होगा मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा बस आप इतनी काम करो चैनल को subscribe करके रखो and तुम्हारा भाईया साथ में मिलके एक बढ़िया और